Hey guys, welcome to Smile for All. So guys, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हमने एक Tour of Volunteership प्रोग्राम है जो कि स्टार्ट किया था। इस Tour of Volunteership प्रोग्राम के अंदर हम लोग जो है कंप्लीट डिटेल में बात कर रहे थे कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो कि वॉलंटियर्स को पता होने चाहिए, कौन-कौन से ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो कि फेस करनी पड़ती है और कैसे आप Smile for All के अंदर एक अच्छे वॉलंटियर बन के आप ऐसे बच्चों की मदद कर सकते हैं जो कि रैग पिकिंग करते हैं, बैगिंग करते हैं स्ट्रीट के ऊपर, या फिर जो बच्चे ड्रॉप आउट हो चुके हैं, या फिर बच्चे जो पढ़ना चाहते हैं स्कूल में लेकिन जस्ट बिकॉज उनको कोई हेल्प करने वाला नहीं है वो नहीं पढ़ पाते हैं। तो उन बच्चों को हम लोग कैसे स्कूल में लेके जाके उनका एक बेहतर भविष्य बना सकते हैं, एक बेटर फ्यूचर हम उनको दे सकते हैं, उसके बारे में हम लोग कंप्लीट डिस्कशन इस Tour of Volunteership प्रोग्राम में कर रहे थे। तो अभी तक इस Tour of Volunteership प्रोग्राम में मैं आपको 6 वीडियो है जो कि अवेलेबल करवा चुका हूं। पहले वीडियो में मैंने आपको अनाउंसमेंट किया था, दूसरे वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप कैसे बेनिफिट है जो कि आपको मिलता है एस एफ ए वॉलंटियर बनने पे। तीसरे वीडियो में हमने डिस्कशन किया था कि कैसे आप एस एफ ए वॉलंटियर बन सकते हो। चौथे वीडियो में हमने डिस्कस किया कि जब आप वॉलंटियर का फॉर्म फिलअप कर देते हो उसके बाद आपको क्या करना होता है। पांचवें वीडियो में हमने डिस्कस किया कि कैसे आप अपने आसपास उन बच्चों को पता कर सकते हो जिनको, आ, जो है आपको आपकी जिनको जरूरत है। सिक्स वीडियो में हमने बात करी थी कि कैसे जो है आप स्कूल के बारे में पता कर सकते हो जिस स्कूल में बच्चों को एडमिशन करवाना है। आज ये सेवंथ वीडियो है गाइस और इसके अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे हमें जो है किसी भी Principal को कन्विंस करना है ताकि हम लोग 500 रुपीज पर मंथ के अंदर किसी भी बच्चे को एक प्राइवेट स्कूल में या फिर एक अच्छे गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन है जो कि करवा सकते हैं। आज के टाइम पे आपको मालूम है गाइस, अगर हम लोग कंपेयर करें गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल के अंदर तो मेजरली 90% स्कूल के अंदर प्राइवेट स्कूल की एजुकेशन जो है वो थोड़ी सी बेटर है गवर्नमेंट स्कूल से, थोड़ी सी क्या इनफैक्ट थोड़ी ज़्यादा ही बेटर है। तो हम लोग कोशिश करते हैं कि जो बहुत अच्छे गवर्नमेंट स्कूल है वहां पे एडमिशन करवा सके, या फिर अगर ऐसे स्कूल नहीं है तो हम लोग प्राइवेट स्कूल में आसपास एडमिशन करवा सके, सो that एक बच्चे के अंदर सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पेरेंट्स में बच्चे में जाके वो रेगुलर स्कूल में जाए, वहां पे बाकी बच्चों के साथ में अच्छी चीजें सीखे, एक इंक्लूसिव इन्वायरमेंट के अंदर रहेगा तो वो पढ़ाई करना धीरे धीरे सीखेगा। तो मेजर प्रॉब्लम क्या होती है कि जब भी हम लोग ये पता कर लेते हैं कि ठीक है इन बच्चों को मुझे एडमिशन करवाना है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ये समझ में नहीं आता कि 500 रुपीज पर मंथ में कौन सा प्राइवेट स्कूल है जो कि एडमिशन देगा। तो गाइस देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि आपको स्कूल पता करना है। अगर आपने स्कूल पता कर लिया है ना तो आपको स्कूल में कॉल करके जो है एक Principal से अपॉइंटमेंट फिक्स करना है, या फिर अगर आप डायरेक्टली भी वॉक इन कर सकते हैं स्कूल के अंदर और बात कर सकते हैं कि मुझे Principal से मिलना है, नंबर ऑफ स्टूडेंट है, कई सारे बच्चे हैं जिनके एडमिशन हमें करवाना है, तो उसके रिगार्डिंग Principal से बात करना है। हो सकता है कि वो सेम डे जो है वो आपसे ना मिले, अगले दिन मिले या उससे अगले दिन मिले, तो आप उनसे अपॉइंटमेंट लेकर एक फिक्स टाइम पे जो है आप अपनी टीम के साथ में, अगर आपकी टीम है तो उस सिटी की एस एफ ए की, और अगर टीम नहीं है तो जो भी एक पर्सन, दो पर्सन, तीन पर्सन जो भी आपके साथ में है, या फिर आप अकेले भी जो है वो Principal से मिलने जा सकते हैं।
जब आप Principal से मिलने जाते हैं तो गाइस कुछ चीजें हैं जो कि अगर आप उनको बताएंगे तो डेफिनेटली जो है वो अपनी फीस अगर हजार रुपए या दो हजार रुपए है तो उनको फाइव हंड्रेड रुपीज है जो कि कर सकते हैं। ओके, अभी तक के जो एक्सपीरियंसेस रहे हैं आपको मालूम है बहुत सारे बच्चों को एडमिशन करवा चुके हैं अपन वन ट्वेंटी फाइव सिटीज के अंदर smile for all right now जो है अपन लोग काम कर रहे हैं। तो 90% जो स्कूल है वो कन्विंस हो जाते हैं अपने वॉलंटियर से, क्योंकि जितने भी अपने वॉलंटियर्स हैं, जो चीफ, जो सिटी लीडर्स हैं, जो अपने चीफ लीडर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है और कन्विंसिंग पावर जो है बहुत अच्छी होती है वॉलंटियर्स की या फिर अपने जो लीडर्स हैं जो हर एक स्टेट के उनकी। तो 90% जो है हमेशा ऐसा होता है कि Principal एग्री कर जाता है, लेकिन बहुत बार एक गाइडेंस है जो कि चाहिए होती है, तो उसी के लिए ये वीडियो है जो कि मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। देखिए गाइस, जब आप Principal से मिलते हैं तो सबसे पहले मेक श्योर कि आपका आईडी कार्ड आपके साथ में हो। और आईडी कार्ड आप कैसे बना सकते हैं smile for All का, जो भी आपके सिटी के चीफ हैं आप उनको अपना आधार कार्ड का कॉपी भेज सकते हैं या फिर लाइसेंस या फिर वोटर आईडी व्हाटएवर जो भी आपके पास में डॉक्यूमेंट है जिसमें आपका नाम और फोटो आ जाए। एक फोटो का एक फोटो भी आप भेज सकते हैं, या फिर जो अपने व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं सिटीज के उसके अंदर भी आप अपना डिटेल भेज सकते हैं, तो वहां से भी जो है आपका आईडी कार्ड जो है वो बन के आपके पास आ जाएगा। ओके, टी शर्ट अगर आपके पास में नहीं है तो आप टी शर्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं अपने चीफ को बोल के, और आपके जो सिटी के चीफ हैं वो आपको जो है सिटी जो टी शर्ट है वो अवेलेबल करवा देंगे। तो टी शर्ट और I card ये दो ऐसी चीजें हैं जिससे आप एक ऑथेंटिकेट जो है सोशल वर्कर है जो कि आप बनते हैं। टी शर्ट नहीं है तो भी चलेगा, लेकिन एटलीस्ट कोशिश करिए कि एक आईडी कार्ड तो आपके पास हो। तो आप एक आईडी कार्ड दिखा के Principal से बात कर सकते हैं कि हम लोग smile for All के लिए के साथ में हम लोग काम कर रहे हैं, जो कि इंडिया के 125 सिटीज में हम लोग काम कर रहे हैं और हम लोग underprivileged बच्चों को स्कूल में एडमिशन है जो कि करवाते हैं with the help of the financial adoption. Financial adoption क्या होता है कि वेबसाइट पर हम इन बच्चों की डिटेल डालते हैं, वहां से कोई इनको अडॉप्ट करता है और फाइव हंड्रेड रुपीज पर मंथ है जो कि वो हमें अवेलेबल करवाता है ताकि हम इन बच्चों के एडमिशन अच्छे स्कूल में कर सकें। अब Principal आपको बोलेंगे देखिए हमारे यहाँ पे तो सीट बहुत लिमिटेड है, हमारे यहाँ पे तो इतनी कम फीस है ही नहीं, हमारे यहाँ पे तो आ, हम ऐसे बच्चों का एडमिशन देते ही नहीं है। तो आपको कुछ बातें हैं जो कि उनको समझानी पड़ेगी। जैसे कि सबसे पहले जो मुझे लगता है जो बहुत ही मेजर फैक्टर है वो है यहाँ पे सोशल वेलफेयर। एक कॉज जो है ना, सोशल वेलफेयर या फिर जो एक हमारा जो कॉज है, हम underprivileged बच्चों को स्कूल में एडमिशन करवाना चाहते हैं, ये बहुत ही स्ट्रांग है। तो आपको सबसे पहले यही बताना चाहिए Principal को कि सर हम लोग भी जो है वो सोसाइटी के लिए काम कर रहे हैं, हमें भी कुछ पैसे नहीं मिल रहे हैं, हम भी चाहते हैं कि हमारा कंट्री और हमारा जो सिटी है, हमारे आसपास के जो बच्चे हैं वो अच्छे स्कूल में जाएं, आप लोगों के अंडर में पढ़ाई करें, और अगर आप लोग इनकी थोड़ी सी हेल्प करेंगे, सोशल वेलफेयर थोड़ा सा अगर आप वो सोशल वेलफेयर में कंट्रीब्यूट करेंगे तो मुझे लगता है कि हम लोग जो है हमारे शहर की जो है वो तस्वीर और देश की तस्वीर बदल सकते हैं।
तो जब आप Principal को सोशल वेलफेयर के बारे में बताओगे कि हम लोग भी इस तरीके से काम करें और थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन अगर आप लोग करेंगे Principal हज़ार रुपए फीस को पाँच सौ रुपए या फिर दो हज़ार रुपए की फीस को फाइव हंड्रेड रुपीज में करेंगे, तो डेफिनेटली जो है हम लोग एक बहुत बड़ा चेंज है जो कि मिलकर ला सकते हैं। तो ऑलवेज जो है वो Principal को बताइए कि हम लोग साथ में मिलकर जो है वो एक बदलाव है जो कि लेके आएंगे। ओके, तो एक सोशल वेलफेयर वर्क के बारे में जब आप उनको बताते हैं तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा जो है वो सोचने पे मजबूर जरूर होंगे। दूसरा जो आप उनको पॉइंट दे बता सकते हैं, है ना, बच्चे को एनरोल करने के लिए वो नेशन बिल्डिंग के बारे में बोल सकते हैं। गाइस देखिए, नेशन बिल्डिंग का मतलब सिंपल सा ये है कि चाहे दुनिया के जितने भी बड़े कंट्रीज हैं जहां पे जो डेवलप है वहां पे education जो है वो बहुत अच्छी होती है। तो आप उनको बता सकते हैं Principal को कि अगर हम लोग जो है हमारी कंट्री के लिए तभी कुछ कर सकते हैं तब हमारे education को हम लोग स्ट्रॉन्ग करें। जो बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं हम उनको स्कूल में भेजें और आप लोगों की गाइडेंस में Principal, जब देश के टीचर्स, Principal, स्टूडेंट्स जब तक साथ मिलकर काम नहीं करेंगे तब तक हम लोग देश को बदलने में जो है शायद ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप लोग साथ में आएंगे Principal तो डेफिनेटली हम जो एक बहुत बड़ा चेंज लाके बच्चों को एडमिशन करवा सकते हैं और एक नेशन बिल्डिंग के अंदर एक स्ट्रॉन्ग जो है इंडिया बनाने के अंदर जो है कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। सोचिए अगर हमने सौ बच्चों का एडमिशन करवाया वहां पे, मैं यकीन करता हूं, मैं ये मानता हूं कि ठीक है सौ में से सौ बच्चे साइंटिस्ट नहीं बन सकते, लेकिन अगर यकीन मानिए सौ बच्चे उस स्कूल में गए और एक बच्चा भी एक अच्छा साइंटिस्ट बन पाया तो कितनी बड़ी बात है उस स्कूल के लिए, हमारे लिए, Smile for All के लिए, हमारे देश के लिए कि हमने एक अच्छा साइंटिस्ट है जो कि देश को दिया है। ओके, ऐसे बहुत सारे फील्ड में बहुत सारे बच्चे हैं जो कि नाम करेंगे। ओके, तो नेशन बिल्डिंग के लिए ये जरूरी है कि Principal जो है वो कंट्रीब्यूट जरूर करे। थर्ड जो है आप उनको बता सकते हैं कि हम लोग आ, थोड़ी फीस दे रहे हैं लेकिन हम लोग जीरो नहीं दे रहे हैं। हम लोग ये नहीं बोल रहे कि आप फ्री में पढ़ाइए किसी भी बच्चे को, लेकिन हम लोग ये बोल रहे हैं कि आप अपनी फी जो है वो थोड़ी सी कम कर दीजिए। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि स्मॉल फी जरूर दे रहे हैं लेकिन एम्बिशन हमारे बहुत ज्यादा हाई है। ओके, इन बच्चों के एम्बिशन बहुत ज्यादा हाई है। तो आप Principal को ये समझा सकते हैं कि अगर आपके स्कूल के अंदर 500 या 1000 बच्चे पूरी फीस देके पढ़ रहे हैं, तो अगर आप आपके स्कूल में 20-50 बच्चे अगर वन फोर्थ फीस देकर भी अगर पढ़ेंगे तो ज्यादा कोई आपको इससे फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, जब इतने सारे बच्चे जो है वो फुल फी देके पढ़ रहे हैं तो, तो एक ये इस तरीके से है कि हंड्रेड में से अगर आपने किसी ने वन रुपी किसी का लॉस हो रहा है तो it is something like that. तो थोड़े से बच्चे बीस पचास बच्चे वो पांच सौ बच्चों में एडजस्ट कर सकते हैं और हम लोग जीरो फी नहीं कर रहे, हम लोग फाइव हंड्रेड रुपीज फी उनको पे कर रहे हैं। एंड ऑफ द मंथ जो है हर मंथ के अंदर उनको सारे बच्चों की फी उनके अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दी जाएगी। फोर्थ पॉइंट जो मुझे लगता है वो लगता है कि आप उनको ये बता सकते हैं कि उनके टोटल ईयरली रेवेन्यू के अंदर हम लोग बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन करेंगे। हम लोग कंप्लीट फी हो सकता है उनको बहुत ज्यादा नहीं दे रहे हो, लेकिन हम नंबर ऑफ स्टूडेंट उनको ज्यादा दे देंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल उस स्कूल के अंदर हमने टेन, ट्वेंटी, फिफ्टी बच्चों का एडमिशन करवा दिया, तो अगर आप फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ईयर का जो है ना, मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करेंगे तो ईयरली जो रेवेन्यू होगा उनका वो काफी अच्छा हो सकता है। अगर एक एनजीओ से Smile for All से अगर उनको yearly one lakh rupees, two lakh rupees की फी मिल रही है तो मुझे लगता है कि उनके ईयरली रेवेन्यू के अंदर हम लोग एक बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर Principal सोचेंगे इस तरीके से तो उनको डेफिनेटली बेनिफिट है जो कि देखने को मिलेगा। अगर उनके पास में सीट नहीं है किसी क्लास में तो एक नया सेक्शन भी वो क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो फोर्थ पॉइंट जो मुझे लगता है वो लगता है कि contribution in their yearly revenue, ये हम लोग काफी अच्छा कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट जो मुझे लगता है जो कि आप Principal को बता सकते हैं वो है कि स्कूल का नेम और फेम दोनों को जो है वो काफी एडवांटेज होगा अगर Smile for All से बच्चे जो है उनके स्कूल में पढ़ते हैं तो। पहली बात, हम उन बच्चों के ऊपर बहुत मेहनत करेंगे, शाम में भी इवनिंग क्लासेस करेंगे, हम उनको स्किल डेवलपमेंट भी करवाएंगे आफ्टर एट्थ क्लास के अंदर, तो हम उनके ऊपर बहुत जो है वो रिसोर्सेज यूज कर रहे हैं, तो स्कूल का भी वो बच्चे नाम करेंगे, कुछ बच्चे जो है वो मेरिट भी लेके आएंगे आने वाले टाइम पे, इनमें से कुछ बच्चे स्पोर्ट्स में नाम करेंगे, कोई साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बहुत अच्छा करेंगे आने वाले टाइम पे, तो स्कूल का नेम जो है ना वो बहुत इंप्रूव होगा। साथ में हम लोग वहाँ के जो लोकल न्यूज़पेपर है उनके अंदर भी ये पिच कर सकते हैं कि इन स्कूल ने जो है Smile for All के इतने बच्चों का एडमिशन दिया है और कम फीस के अंदर एडमिशन दिया है, तो ये काफी अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। ओके, तो स्कूल का नेम और फेम भी जो है वो डेफिनेटली इंप्रूव होगा जब ये सिटी के लोगों को पता लगेगा कि ये स्कूल जो है वो इतने बच्चों को कम फी के अंदर है जो कि पढ़ा रहा है। ठीक है गाइस, तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको बेनिफिट मिलेगा और आप स्कूल के Principal को कन्विंस कर पाएंगे कि कैसे वो अपनी फी को रिड्यूस करके 500 के अंडर जो है वो फी लाके हम लोग उन बच्चों को पढ़ा सकते हैं। इसके अलावा गाइस जरूरी नहीं है कि आप इन्हीं सारे पॉइंट्स को यूज करें, definitely these points are very beneficial for you, लेकिन एंड ऑफ द डे आपके खुद का आ, जो गट फीलिंग क्या कहती है, आप कैसे किसी को कन्विंस करते हैं, ओके, आप अपने तरीके से भी किसी भी Principal को कन्विंस कर सकते हैं। तो it is not mandatory but definitely these points will help you to convince the Principal. Okay, तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो है 100% जो भी स्कूल के Principal होंगे उनको कन्विंस ना भी कर पाए तो 10 में से अगर दो भी कन्विंस अगर आपने किए ना तो it will be a big win for us और हम बहुत सारे बच्चों को स्कूल में, उन बच्चों को स्कूल में एडमिशन करवा सकते हैं। तो कोशिश करते रहिए क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो अगर आप कुछ स्कूल में ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली आप कुछ Principal को कन्विंस कर पाएंगे जो, और उनको खुद को भी बहुत अच्छा लगेगा कि नेशन बिल्डिंग में वो भी कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं और अगले वीडियो के अंदर। अगले वीडियो का जो टॉपिक है गाइस मैं आपको बता देता हूं कि नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो डिस्कशन करेंगे, ठीक है, वो हम लोग बात करेंगे कि एक्स्ट्रा क्लासेस को लेकर कि इवनिंग के अंदर हम लोग कैसे जो है वो एक्स्ट्रा क्लासेस इन बच्चों के लिए आ, ओपन कर सकते हैं जो बच्चे पहली बार स्कूल जा रहे हैं या फिर आ, जिनकी एज बहुत ज्यादा है लेकिन अभी वो छोटी क्लासेस में जा रहे हैं। तो हम लोग इवनिंग क्लासेस के बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये पांच पॉइंट जो है वो आपको बहुत बेनिफिट करेंगे और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं। Thank you, good bye and have a nice day.